हरी कृष्णा श्रीमत भग्वकीता सिर्ट एकिन टेक्स्ट नंबर नाइन इस आध्रात्य ज्यान को ग्रहन करने के लिए कृपा प्राप्ति करने के लिए मंगल असरन करेंगे ताके हम जो अध्यन करने वाले हैं उसका पूरा-पूरा लाव प्राप्त हो सके जो कि है कृष् ओम नमो भगवति वासुदेवाया ओम नमो भगवति वासुदेवाया ओम नमो भगवति वासुदेवाया ओम नमो भगवति वासुदेवाया ज्यानन जना श्राख्या जक्षरों निविताम जेना तस्मय श्री गुरुवे नमहा। श्री शैतन्या मनोहिस्थं स्थापितं जेन भूतले। स्वयम रूपह कदामहयं ददातिष्व पदांधिकंश्व वंदी आहं श्री गुरुव। श्री उत्तपत कमलं श्री गुरुवे श्रावाश्या श्री रूपह। साग्रिसातं साग्रगुनातं वीतं संसाजीवं। साथ्वेतं सावधूतं परिजन सहितं क्रिष्ण सैतन्या दिवं। स्री राधा प्रेष्ण पादं सहाग्र लालिता श्री विशाखान विताश्व। एक्रिष्ण कर्णा सिंदू दीनमंधू जगत्तति गुपिश गुपी का कंता श्री राधा कंत नमोस्तुते तप्तकां चनंगा रंगे श्री राधे रिन्ना वनेश्वरी रिष्य भानों सूत देगे श्रमानी हरी प्रिये। वांचा कल्पतरुभ्यस्य क्रिपासिलुभ्य इवच्य पतितनां आवनेभ्यो वैष्ण वेभ्यो नमो नमाह। जेवशी क्रिष्ण सैतना प्रभुनित्य अनन्दा श्री अध्वैत्यम् रनाधारं श्री वासदी गौनभात्य विल्ला। तो बागवानस्री कुछ्ण ने बताना शुरू किया है और तरह ने कहा। जा बावाम स्कुम्ह ने शेवन नंबर में बताया नियत अस्यतूर्ट कि घाता कर्ब नो पपध्यते मोहा तक्स्य परीज्याद रपहिएDD कि जो अपने निय्यत कर्म हो बिश्द देता है क्यों साजता है मोह के वस्द देता है तो इस इत्याद को ताम सिकाज़त है निकि मौह होता है उसको या फिर प्रपन से समझ कर या फिर ना ये सोच कर च्याज़ देता है कि कौन इस जिन्वेट में पढ़े तो वो ताम सी जाज़ है और आगे बता है भगवाने दुख में की वयत करना काय इकलेश भयाद चाज़े सक्रत्वाराज सम्झागम नावत आगम भलम भलम और अपने नियत करमों को जो दुख देने वाला समझ कर या फिर इकलेश के भय से अगर कोई ज्यान देता है तो वो रज्यू गुनि जाज़त है अज यहां बर आप लोगोंने एक बात नोट की कि भागवान स्री कृष्णा ने घ्लाब के विश्य में बताना शुरू किया सबसे पहले तामस ही बताया उसके बाद राज इसी और आज भागवान स्री कृष्णा हमें सत्री की इकलाब के विश्य में बताया वेसे इससे पहले जल भी भागवान ने ये तीन गुणों के विश्या ने बताया तो जो भी भागवान ने बताया ये दाम का पस्या इतना दी तो हमेशा भागवान ने सबसे पहले सत्यो गोई बताया उसके बाद रजो गोई आखर में तमोगोई बताया लेगि इस बार भागवान स्रीकृष्ण ने उर्टा शुरू किया न, पहले तामसी बताया, मोहवश अगर त्याद दोगे तो तामसी होगा, और अगर शाहरी केश के भाहश से अगर त्याद दोगे, तो राज शुरू होगा, और आज भागवान आमे साथ से च्छी बताया, यह उल्टा भवान से शुरू किया, भवान में उल्टा हिसी शुरू किया, कि सबसे बेले तो अरजन को ये बता दू, कि मोहवश नहीं प्यादना है, ये तो तामसी है, तामसी तो बहुत जादा खतरनाक होता है, वो तो आपको भयंकर इस सिर्टी में पहुंचा सकता है, क्य आज भगवान हमें सात्वी की त्यार के विशन बताने हैं ये भगवान के रहे हैं सिप्ट 18 टेक्स नुम्बर 9 भगवान में तहां कार्यमि येवयत कर्मा नियतम क्रियते जुना संगम् त्यत्वा फ्लम् जैवा सत्या कह सात्वी को मतहा तरह सुन्दर भगवान से प्रश्मा बता रहे हैं मैं साथ श्लोग का उचारन करने का प्रियास कीजिए कार्यमि येवयत कर्मा नियतम क्रियते जुना संगम् त्यत्वापनं सैवा सत्या कह परिधितः कार्यमि येवयत कर्मा नियतम क्रियते जुना संगम् त्यत्वापनं सैवा सत्या कह सात्रिको मतहा कार्यमि येवयत कर्मा नियतम क्रियते जुना संगम् त्यत्वापनं सैवा सत्या कह सत्या कह सात्रिको मतहा कार्यमि येवयत कर्मा नियतम क्रियते जुना संगम् त्यत्वापनं सैवा सत्या कह सात्रिको मतहा इस लोगो ममें याद करना साइए ये बहुत ही सुन्दर भावान के वाक्ये है सात्रिकी ग्लास्टिविशन भावान बता निये भावान ने कहा कार्यम मतलब कर्णिया जो आपकी नियत कर्म है जैसे आप जिसकी इसके पर हो आपके लिए कुछ न कुछ कार्मनियत है, निर्धारित है, तो इस कार्या मतलब करनिया, इती मतलब इस प्रकार एवा, यानि निस्चन देह, यानि कि जो आपकी करनिय कार्म है, जो आपको करने हैं, वो निस्चन यत्टू, अब बतार यत्ट कर्मनियत, यानि कि जो कर्मनिय प्रणग किरते हैं यो निय स्टाइब किया जाता है अजbro कीदर्व kur मतर्तिन केहती है कि वह मनश्य जो अपनी करतवियर एसैंस करा या कि मुझे करना मतर्या कार ये रिभा deeper फिर य जार किया ज़टा है, जब कहार ये सारे करता हैं Zachary सर्थ के संजटी को त्याग ना है और भगवान आगे बोलते हैं एवर सत्याग है यानि कि वो निश्य ही सही वाला त्याग है कौन जा वाला त्याग है सात्री को मता सत्यों गोई मता मतलब मेरे मत से भगवान ने बहुती सुन्दर त्याग का वर्लन किया है बिल्कुल इतना आच्छा बहाँ बता रहे हैं, यह अर्जुन जब मनुष्य नियत कर्तव्य को करना करता है, मुझे करना है, यह मेरा कर्तव्य करना है, और यहीं कि इस कार्म को नहीं त्याँता और समस्त भावतिक संग्रपी तथा फल की आशक्ति को त्याज देता है, दो चीजों को कोई आसकती नहीं हो नहीं साहिए आसकती ही आपको आपकी कारिय में काम उत्पन कराएगी इच्छा उत्पन कराएगी फिर काम पुरा नहीं होगा तो फिर क्रोध उत्पन होगा क्रोध आपका पुरा नहीं होगा फिर लोग उत्पन होगा और इस तरह से दोबारा हम माधी गंदगी में गिर जाएंगी ये संगती जो है इसी भागवान स्री कृष्ण ने हमें बताया था इस संसार से मुक्ति प्राप्त करने का एक तरीका जो भागवान स्री कृष्ण ने हमें 15-15 में बताया था बहुती सुन्दर उन्भामने को बहुत अच्छे तरीके से तब पढ़ा था रागवान ने कहा नरूपमच्चिहा तथो पलभ्यते नांतो नचादे नचसंप्रतिष्था कि ये जो विक्ष है जिसकी जड़ें बहुत ही विक्ष है जो आपको भठकाता रहता है उसको काटने के लिए शास्त्र कौन सा बताया असंग शास्त्रे ना और आज भगवान स्री कृष्णा उसी संग त्यक्त्वा संग त्यक्त्वा मतब अना सक्ति और असंग का मतब होता है अना सक्ति ये दो चीज़ हैं जब आप उनके साब कोई कार्य करते हो कार्य को त्यार करने के लिए भगवान नहीं कहा खाली कहा Saringam Te Tva Farmśe Eva यानि सँर को त्यारना आसक्ती को त्यारना इंजी टेस्मेंट का हत्यार होना चाहिए और उस कार्यके ःफाल में आपकी कोई आसक्ती नहीं होनी चाहिए तो वह उस का साथ्थिक प्यात कहलाता है बहुत ही सुननर भागवान सी कृष्ण ने बताया और इसी त्यार के विशे में शुलर उप्पगोस्वामी ने बताया था आनासकतस्य विशेयान यानि विशे के अंदर जो विशे है उसके अंदर आपकी कोई आसकती नहीं होनी चाहिए इधार हम उपईयोता यानि वो हमें करने है उसके अंदर आसकती नहीं है लेकिन हमें करने है और क्या सुछकर करने है निरबंदे कृष्ण संभंदे युक्तवयरा आजय मुच्छदे यह मुझे इससए कोया सेक्ति नहीं है जो अदो मुझे इसके फाल की कोई आवशकता नहीं लेकिन ने मेरे लिए यहां दारिग किया है उसके साथ से भागवान मुझे यह डियूटी फोंपी है तो यह डियूटी मुझे करनी है उसके अंदर मुझे कोई आस्पर्ट भी नहीं कहनी है और युक्त वैराग्या मुझे और इसको युक्त वैराग्या कहा अस्नी तांत्याग उसको कहा और भावान ने इसको साथ भी कितिया कहा श्री लब रुपाजी हमें बहुत सुन्दरीती से समझाएंगे श्री लब रुपाजा श्री लब रुपाजा की जय हो श्री लब रुपाजी केते हैं नियत कर्म इसी महन भाव से किया जाना चाहिए मानुश्य को सेल के प्रती अनाश्प्त होकर कर्म करना चाहिए उसे कर्म के गौन से विलग हो जाना चाहिए यानि कि कर्म के अंदर उसकी कोई आसकती नहीं होनी चाहिए उससे बिलकुल अलग हो जाना चाहिए जोव्यति कृष्ण भाव मामनित में रहकर कार खाने में ये कार्य करता है वहना तो कार खाने की कार्य से अपने को जोड़ता है ना ही कार खाने की श्रमेकों से यानि कि आप कोई की कार्य कर रहे हैं, जैसे हम घार में कार्य करते हैं, तो इसकी बहुत सुन्दर उधारन है, कि देखो हमारे घार में नोक कर भी आते हैं, कोई सर्वेंट आते हैं घार में काम करने के लिए, वो घार को कितना अच्छे तरीके से साफ करते हैं, हर चीज तो set करनी होती है, बैड में सब्राइब करनी होती है, लेकिन उनका मन पुरा मन अपने घर में होता है, कि मुझे अपने घर जाना है, मेरे बच्चे है न», उनको भी खाना लेना है, लेकिन वहाँ पर वो कार यह इतना अच्छे तरीके से कर रहे होते हैं, उनको किसी चीज 설क रहा होती है. कोई जोरी करके जाए उसको तो उस रखने पड़ता न और उसकी आसरती किसमें अपने लच्छा में ठीके उसी तरह हम आत्मा है यह शरीर हमें मिला है यह शरीर नोकर की तरह है तो हम लो इसको जैसे जितने भी कारिया हमें हमें सोंपे गए हैं वो मालिक को प्रस्तन करने के को मालिक भागवान को प्रस्तन करने के लिए सारे यह ड्यूटीज मुझे करनी है लेकिं अटेश्मेंट किसके साथ होना जाए जो मेरा रियर संबन लिए जो भागवान है उसके साथ हमारा अटेश्मेंट होना जाए तो इससे करने से यहां पर श्रपुपा जी ही बता रह मा पर कृषन के लिए कार्य कृता है वहों इस काफल क्रिषन को आत पंका देता है तो वह वह दिव्य साथ कार्य करता है और ज़त कृष्णा को अब बन जाए राता है, उस सारे काले काफ़ल, कि भाई मैंने अच्छा, और अच्छा करना है, ऐसा ने, कि ये जान चुड़ाने के लिए जन्जल समझ की जेसा जेसा करना है, अच्छा करना है, ताकि कृष्णा प्रसन हो, कि भाई ये ड्यूटी अच पर बहुत ही सुनर है, जो अछे सेवा में तुछ कहते हैं, वो अमें अच्छ को पूरू वह बॉलाइये तो यह सादन सा कार्या ही नहीं कर सकते हैं, नहीं सेवा क्याद करेगा। पिर भावान अपनी सेवा भी नहीं लेंगे, इसे जो भावान ने हमें कार या निर्दिष्त दिये हैं, वो आमें अच्छे से करने हैं, आगे वाले शोक रहे, वो बहुत ही सुन्र है, नेरा प्रिये शोक है, वो अच्छा लगता है बोलने में, भावान स्वी कुष्ण कहते है चित्र 18 टेक्स कमबर 10 भावान कहते हैं नद्वेश्ट्यकुशलम कर्मा कुशले ननुशच्चते त्यागी सत्वसमावेश्टो मेलावीचिन्न साउशया हा साथ में पढ़िये नद्वेश्ट्यकुशलम कर्मा कुशले ननुशच्चते त्यागी सत्वसमावेश्टो मेलावीचिन्न साउशया हा एक बाफे नद्वेश्ट्यकुशलम कर्मा कुशले ननुशच्चते त्यागी सत्वसमावेश्टो मेलावीचिन्न साउशया हा एक बाफे नद्वेश्ट्यकुशलम कर्मा कुशले ननुशच्चते त्यागी सत्वसमावेश्टो मेलावीचिन्न साउशया हा एक बाफे नद्वेश्ट्यकुशलम कर्मा कुशले ननुशच्चते त्यागी सत्वसमावेश्टो मेलावीचिन्न साउशया हा वो सुन द्वेश्ट्यकुशलम कर्मा करता है अकुशलम का मतलब होता है अगर उसके सामने कोई अकुशल कर्माता है अशुब कर्माता है अशुब का क्या मतलब होता है यानिकि एक इससा कर्म जो देखने में समाज की दृष्टी में अशुब लगता है लेकिन आपका फर्ज है तो आपको कर्म करना पड़ेगा जैसे समाज की दृष्टी में अशुब लगता है कैसे मतलब जैसे अब अर्जुन ख्षत्रिय था उसके सामने अब निवदिष्ट कार्म क्या था कि उसको युद्ध करना था किसके साथ बीशन पितामा और गुरू अपने गुरू दोनाचारी अपने डादा के साथ और बीशन पितामा के साथ बीशन पितामा और अपने गुरू माराच के साथ युद्द करना स्वामाज की दृष्टी से देखा जाए तो यहाद कितना अकुशल करना है बिल्कुल गिर्ष करना है और इस तरह ये कॉस्टन किया था अर्जुन ने श्री मदभब बजीता में अर्जुन ने कृष्ण से कहा था आर्जुन ने पूछा था भवान से कि आप मुझे बोल रहे हो कि इनके साथ युद्द करूं अजर आपके सामने इसे ताथपरी में श्री भबभाजी ने पहले या दूसरे अध्याय के किसी ताथपरी में बता है था कि आप मुझें बोल रहे हो कि इनका वतकर अगर आपके सामने आपके नामा उग्र सें होते या आपके गुरु सांधी पर में होते तो उनको मारते तो उसका उत्तर भवान स्री कृष्णा दे रहे हैं देखो यहां पर भवान के रहें कि आकुषल कारीस सी कुछ द Battle करता आकुषल, य stylis सामाज की दिरिश्टी से अगर आपर करता व्या अशुब है तो भी नदिश्टokee वो ग्रान नहीं करता कुषली नानोषज्जड़त है कुषली मतब अगर शुब है समाज के दृष्टे से बहुत अच्छा है तो नानो शज्जत है, यानि उसके अंदर आसकती भी नहीं रखता त्यागी सत्व समाविष्टो सत्व मतलब जो त्यागी सत्वबर में इस्थित होता है नेधावी, वही बुद्धी मान है शिन्न साँशया, उसको उसके सारे साँशये, समस्त साँशये, सारे संदेह, जो है वो शिन्न हो गए, यानि के वो खत्म हो गए उसको अपने कर्टवियों के विश्जये में कोई संदेह नहीं है भार्वान कहते हैं, सत्वबर में इस्थित बुद्धी मान जागी जो ना तो अशुप कर्म से घृणा करता है और नहीजी जुप कर्म से लिफ्ट होता है वह कर्म के विच्टे में कोई साऊशे नहीं रखता वो जी सुन्दर श्रण पोगपाजी आप पर यह बताएंगे ना तो किसी व्यक्ति से गहां करता है, ना अपने शरी को कश्ट देने वाली किसी बात से, उसको ये खबर होती है, क्यांने, नहीं नहीं हुआ हैं। वहाज कर तो होता है अपना आक पज़ता है जो प्रढ़ सबन से कर रहा है catch कभी कभी इसा होता है घर में कोई य mentor अमारजाता है तो सो अटा के लिए करा जाता है उसको पता है कि बज क्योंगा वह moji क्रणभण ने क्रणी है और इसे मुझे अपने मालिक को प्रशंद करना है एसे व्यक्ति को जो आध्यात्मे को प्राप्त है, सरवाधिक बुद्धिमान चाहिए अपने कर्मों में सौंशे रहत मानना चाहिए। जो मुझे निर्दिष्ट कर्म मिले हैं वो करके मैं भर्वान को प्रसन कर लूँ और फिर ताके मुझे बारमबाज जर्म मिर्ट्यू के सक्कर में नहीं परसना पड़े। किसी चीज में आसकती नहीं है, सरवाधिक बुद्धिमान है और अपने कर्मों में सौंशे रहत मना रहत मना रहता है। अपने कर्मों में कोई सौंशे नहीं होता है, शक्त नहीं होता है कि मैं करू पता नहीं करू उसको बता होता है ये मेरा कर्द भी है, मेरी एस्सेज है, तो मुझे एक करना चाहिए। तो उसके एक और भगवान है और दूसरी और कुशलता है। कुशलता मदद जब भगवान उनके सामने आये थे और उन्होंने तीन पेर पित्सी का दान मंगा था तो शुक्रा चाली जो उनके गुरू थे उन्होंने समझाया कि ये भगवान है और ये आपकी समत्त कुशलता को छीनेंगे। यानि कि जितना भी आपके पास जन है, जितना भी जर्भाव है, जितना भी सुख है वो उसका ठीन हैंगे। बली माराज है बातों पकड़ लिया और कहा कि अगर ये भगवान है तो मैं अपना सर भी काट करके दूँगा। और ये मुझसे मांगने आए, ये तो मेरा सौधा है कि भगवान स्वया मुझसे मांगने आए है, यानि कि ये अकुशल करम था, उसको पता था कि इसके रिजल्ट में मेरे पास पुछने बसने वाला। लेकिन उसको इतनी शद्धा थी इस बात पर कि भगवान अगर भगवान उससे लेने आये हैं, तो मेरा कर्तब ये है कि जो भी मुझसे मेरे पास है, मैं उनको दूँ तो कोई भी उसको कोई सौशे नहीं रहा था, भगवान को प्रसंद करके क्या हमारा कोई ऐसा हो सकता है उसको यकीन था, उसे कहा, शुक्राशारी नहीं कहा, स्वीधा क्या, जीवन निर्वा भी नहीं हो सकेगा, वो सब ले लेगा, दो पेर में ही लेगा, यानि कि उसको तुमने तीन पेर देने के लिए गच्छन दिया है ना, तो एक पेर में तो क्या लेगा, पूरी तुम उसको नहीं दे सकोगे, बली महाराज मना कर दो उसको, उसके गुरु ने उसको शुक्राचारी ने बहुत समझाया, बली महाराज इस इस से ग्रेश नहीं कर रहे थे, यह अकुशल कार्म है, लेकिन फिर भी क्योंके मेरा करता लिया है, मेरा जाओ, बागान ये शुक सब कुश अपने से सारे तीनों लोकों का राज भागवान ने उसे दे निया होता आप सब चनते हूं, फिर लगश दे दा है, तो आप खाए ज्यों कि रहra बागालत्याह, अब मेरा जीवन निरवार केसे होगा, बला पापाल में जले चाओ, बला पापाल में, मैं क्या बगवान को दे दिया, लेकिन, अब इतना सब देने के बाद, अगर मों सिर्फ यह पूछ रहे हैं, कि जीवन निवा के लिए क्या, तो ये खराब नहीं है, ये गलत नहीं है, इसे इंदरे तरप्ती की बात नहीं किया है, इसने सीर्फ ये कहा है, कि मैं जीना जरूरी है, ति इतनी दली कि मैं जीऊंगा कैसे तो यही जीवन निर्वाह के लिए पूछ रही है कि मैं कैसे इसे नहीं है कि भागवान से हर एक चीज के लिए बिखारी बनकर बांगना से है लेकिन जीवन निर्वाह कैसे होगा मैं जीऊंगा तो तुम्हारी वक्ती करूगा ना तो जो इस शाद जो शुद्ध ब्रहमन के बगेर किया जाएगा उसका सारा फल जो कर रहा है उसको नहीं मिलेगा वो सारा फल तुमको मिलेगा वेदों का अधियन जो वेदों का अधियन कर रहे हैं हम सब ब्रहम सिर्य पालन के बिहां किया जाएगा आपको पता है ग्रस्ट भी भ्रह्मचारी होता है इसा स्ट्र में होता है वह ग्रस्ट जो अप शास्त्रों के अनुसार अपनी ग्रस्ट को चलाता है संतान उत्ति के लिए ही ग्रस्त जीविका चला रहा है और केवन अपनी पत्नी से संतुष रहता है वो ग्रस्त ब्रह्म चलिया है तो इसे यहाँ पर बता है गया कि वेदों का अधियन अगर ब्रह्म सरी के पालन की बिवर किया जाता है तो उसका सारा फल किसको जाएगा महराजब बली को जाएगा हमें नहीं मिलेगा आगे बताया भगवान रुके नहीं बोले बिना दक्षना के यग्य अगर कोई करता है दक्षना नहीं देता है तो उसका सारा फल यग्य करने को हले कोई नहीं मिलेगा महराजब बली तुम्हें मिलेगा बिना श्रद्धा के दान अगर कोई करता है दान के अंदर कोई श्रद्धा नहीं है तो फिर उसका फर आपको मिलेगा आगे भावाने बहुत सुन्धर शब्द कहें इसे तो फिर कुछ मिलने वाला नहीं है तो भवान ने कहा, जो मुझ से तथा मेरे भगतों से द्वेश करता है, तो वो कोई भी पुनिय कर्म करता है, कोई भी पुनिय कर्म अगर करता है, तो उसके सारे फ़र आपको मिलें, अगर महामंत्र का जगती करता है, लेकिन मेरे भगतों से द्वेश करता है, उनकी निंदा करता है तो तो उसका सारा का सारा फ़ल आपको नहीं मिलने q. m. अ. 0 impostor 1 का १ महराज ब्रॐट अमस्त कर्म of 25 आधार महराज को भागवान प्रेदिकि बधा संतिक कर्म यच्चम, पुझम्बन दुषिनाम यच्चम मत्यत्ता दुषिनाम तथा, अशध्थया यच्चयाम नानं यधतां यजतां तथा, ये दैत्रंद्र मेरी कृप्पा से आज के बात जो भी अभी सारे पुन्य बताए कि जो शद्धा के बगेर दान करेगा और जो मेरे भगतों से जिएश़क कर कोई भी सतकर्म करेगा, यो इदान करेगा इत्याली, वो सब मेरी क्रपा से आज, तम्हें राप्त होने वाले तो देखो उसमें अपने कर्म के अंदर और कृशल कर्म से गनान हैं कि अपने कर्म से समझ कर अपना कर्तव ये समस्कर उसको किया तो गवान ने उसको कितना सब कुछे दिया कितना सब उसोच भी नहीं सकता था और इसी तरह से हमें भी अपने नियत कर्म को ज़रूरी करना साहिए ये नहीं सोचना साहिए कि इसका रिजर्ट खराब निकलेगा हमारा जो कर्तव ये है वो हमें अवश्य करना साहिए आज सब कर बहुत बहुत धन्यवाद